दोस्तों नमस्कार। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel all VGFX पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ क्विक हील्स की सेटिंग के बारे में। दोस्तों आप हमारे YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मोर अपडेट आपके पास में आ सकें ज़्यादा से ज़्यादा। आइए जानते हैं क्विक हील्स की टोटल सिक्योरिटी कैसे होती है। देखो ये quick heals total security antivirus है। Quick heals total security antivirus क्या करता है कि आपकी जितनी भी ई फाइल होती हैं उनको रिमूव नहीं करता है। यानी कि जो आपकी ई फाइल्स, जैसे ये ई फाइल्स आपकी होती हैं, हम चले जाते हैं, ये फाइल जो ई जो होती है, ये देखिएगा, ये फाइल जो आपकी ई फाइल होती है, ये वाली, इनको ये रिमूव नहीं करता है। अगर आपकी ई फाइल रिमूव हो जाती है तो आप किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। आइए जानें कि कैसे हम क्विक हील्स एंटीवायरस की सेटिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये देखिए मैं प्ले वीडियो करके आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले आपने जाना है इस पॉइंट पे, यहाँ पे कॉर्नर पे जब आप जाएंगे, ये वाले पॉइंट पे आप जाएंगे, इस वाले पे, तो आपने करना क्या है कि क्लिक कर देना है सिंपली यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे हम गए और यहाँ पे हमने जाना है open quick heals antivirus pro पे। जब आप इस पे चले जाएंगे इस वाले पॉइंट पे, ये देखिए, तो आपने जाना है एंटीवायरस प्रो पे। जब एंटीवायरस प्रो पे आप चले जाते हैं तो आपने इस पॉइंट पे जाना है, ये वाला टोटल रैनसमवेयर प्रोटेक्शन, यानी कि इस पे जब आप जाते हैं तो उससे आगे आपने क्या करना है, इस पे क्लिक कर देना है। ये देखिए हम हमने उस पर क्लिक कर दिया है। तो इस पे आपने क्या करना है, आइए जानते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपने पीछे हम जाते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे ये आपका ऑप्शन है एक्सक्लूड फाइल एंड फोल्डर, यानी कि आप एक्सक्लूड फाइल्स एंड फोल्डर को सेट कर सकते हैं और अपनी सी ड्राइव को भी सेट कर सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे करते हैं हम। ये देखिए ये एक्सक्लूड फाइल्स एंड फोल्डर आ गया है। यहाँ पे जाके आपने किसी फाइल को ऐड कर देना है यहाँ से। जैसे मैं कुछ फाइलें आपको ऐड करके दिखाने वाला हूँ अभी। ये देखिए यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है, ये यहाँ पे आइटम आ गया आपका।
और यहाँ से आपने सिंपली यहाँ से कॉर्नर पे आपके पास में एक बटन होता है, यहाँ पे जैसे फोल्डर है या डी ड्राइव है, यहाँ से आपने करना है। यहाँ से आप सी ड्राइव को भी अपनी ले सकते हो, डी ड्राइव को भी ले सकते हो, ई ड्राइव को भी, एफ ड्राइव को भी। दोस्तों ऐसा लोग बहुत कम करते हैं क्योंकि उनको मालूम ही नहीं होता कि सेटिंग कैसे होगी क्विक हील्स एंटीवायरस की। ये बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है क्विक हील्स एंटीवायरस। ये देखिए सी ड्राइव में मैं गया और सी ड्राइव में जाने के बाद मैंने फाइव एक्स स्मार्ट फोर के ले लिया है और इंक्लूड सब फोल्डर कर दिया इसका। अब इसको मैं ओके करने जा रहा हूँ। ये देखिए मैंने ओके कर दिया है और नॉन वायरस डिटेक्शन पे मैं क्लिक करता हूँ, बिहेवियर डिटेक्शन पे क्लिक करता हूँ एंड रिमूव समवेयर पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। ये देखिए सबसे पहले मैंने इस पर क्लिक किया है ना, फिर उसके बाद बिहेवियर पे किया, देन इस पे क्लिक किया है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ये देखिए क्लिक करने के बाद में हमने उसको ऐड कर दिया है। अब ऐड करके हम दोबारा जाएंगे और ये आपका पॉइंट है जो यहाँ से यहाँ से आप ड्राइव या कुछ भी फोल्डर अपना ऐड कर सकते हैं। और दोबारा हम क्लिक करेंगे, सी ड्राइव में गए और कोई भी प्रोग्राम फाइल्स जो आपकी होती हैं जो कि आपके उसको प्रॉब्लम देती हैं सॉफ्टवेयर को, जो भी आप सॉफ्टवेयर लोड इंस्टॉल करते हो, EDIUS हुआ, अडोब प्रीमियर हुआ या आफ्टर इफेक्ट हुआ, इन सारे सॉफ्टवेयर को प्रोटेक्ट करता है ये क्विक हील्स एंटीवायरस, जो कि ई एक्स सी को रिमूव नहीं होने देता है। आइए देखते हैं, अगर आपकी ई एक्स सी रिमूव हो जाती है दोस्तों तो आप उसमें फिर कुछ नहीं कर सकते, आपको सॉफ्टवेयर दोबारा इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये देखिए मैंने ग्रास वैली ले लिया है और इंक्लूडेड कर दिया है इसको और नॉन वायरस प्रोटेक्शन पे कर डाल दिया दोबारा, बिहेवियर एंड रीसमवेयर डिटेक्शन कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, सेव चेंज कर देंगे दोस्तों। यहाँ पे एक आपका ये आ गया, दोबारा स्मार्ट फाइव के हमने किया था, देन दूसरा ये आ गया है। अब इसको हम ऐसा करने के बाद में इसको बंद कर देते हैं। तो दोस्तों जब हम हमने इसको बंद कर दिया तो यानी कि आपका जो क्विक हील्स एंटीवायरस था वो किसी भी फाइल को स्कैन करेगा और स्कैन करने के बाद में उसको पूरा सपोर्ट करेगा। ये आपका टोटल रेनसमवेयर प्रोटेक्शन है, सेफ बैंकिंग फाइल वॉल्ट करता है ये, और ये quick heals total security जो कि एक बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है क्विक हील्स, क्योंकि इसको डालने के बाद में आपको इंटरनेट से भी जो ना कोई भी एंटीवायरस आता है या वायरस आता है तो ये उसको प्रोटेक्ट करता है हर चीज़ को, आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और दोस्तों ये हमारा यूट्यूब चैनल है, अगर आप कुछ भी अपडेट करना चाहते हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिएगा। तो आगे हम मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में दोस्तों। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.